तो कल डीन एम्ब्रोज जॉन मॉक्सली का बर्थडे था तो मेरी और मेरी रैसलफन फैमिली की तरफ से डीन एम्ब्रोज को हैपी बर्थडे बाकि आप भी अपनी विशिस को छोड़ सकते हो कॉमेंट सेक्शन के अंदर बस भाई मैं तो इतना ही कहूँगा डीन एम्ब्रोज को के बाई बहुत हो गया तुमारा AEW के साथ अब तो तुम वापस आजाओ WWE में क्योंकि WWE का हरेक फैन तुमारा इंतजार कर रहा है बाकि मैंने आपको अल्रेडी बता कर भी रखा है कि AEW के साथ जॉन मॉक्सली का जो कॉन्ट्रेक्ट है वो 26 ताइस तक खतम होगा बाकि आप बताओ कि क्या डीन एम्ब्रोज को WWE में वापस आना चाहिए या फिर नहीं इसी के साथ कल SmackDown पर क्या कुछ होगा और साथ इसा जे उसो वरसे जिमी उसो के मैच के बारे में कुछ अपडेट्स निकल कर आई है आई मी इस वीडियो लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब कर लो मरी जान तो सबसे पहले कल के शो पर सबसे जो बड़ी चीज होने वाली है वो है CM Punk का Return एंड एक्स्पेक्टेड है के CM Punk और Paul Eman के बीच में सेगमेंट देखने को मिल सकता है जिसके लिए मैं तो personally काफी जादा excited हूँ इन दोनों के बीच क्या बाते होने वाली है एंड रैसलिंग व्लॉक्स वालो की तरफ से ये ट्वीड भी आप पड़ सकते हो जिसमें उन्होंन वाला है वो ट्रिव्यूट होने वाला है ट्रूप्स के उपर बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना आपको स्मैक डॉन का रिव्यूट यहीं पर देखने को मिल जाएगा हिंदी में अब बात करते हैं जिमी उसो वर्सिट जे उसो के मैच के बारे में जिसको क डबल डबली ने समर स्लैम से होल्ड पर रखा हुआ है तो कुछ दिन पहले जे उसो से एक इंटरव्यू के अंदर पूछा जाता है कि आप रैसलमीनिया 40 के अंदर किसको फेस करना चाहोगे तो जे उसो ने यहाँ पर बड़ा ही इंटरस्टिंग सा अंसर दिया जे उसो न सब्सक्राइब करें जाएंट पर देखने को मिलेगा कि यह एक ऐसा मैच है जिसका फैंस को बेज सब्सक्राइब को अब यह रखा हुआ था बात करें इनकी फ्यूड की तो रॉयर रंबल से जीमी उसो एंड़ जे उसो के बीच हमें प्रापर फ्यूड देखने को मिलेगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना एंड सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब ठोक देना मेरी जान